Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. तो फ्रेंड्स, जब हमारा YouTube channel monetize हो जाता है तो हमारे माइंड में हमेशा एक ही चीज़ रहती है कि अब मैं जल्दी से जाके इसकी सारी ads को on कर देता हूं, जिससे मेरे यूट्यूब चैनल से ads चल के मेरी अर्निंग शुरू हो जाए। और हम क्या करते हैं, हम जल्दी से ads की सेटिंग्स के अंदर जाते हैं और वहां से सारी ads को on कर देते हैं। अब यहाँ पे दो कंडीशन होती हैं। अगर आपका चैनल अच्छा है, उस पर अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, तब तो आपके चैनल पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन अगर आपके चैनल पे कम व्यूज़ आ रहे हैं और आप सारी ads को on कर देते हैं तो उससे क्या होता है कि कुछ दिनों के बाद जो आपका एडसेंस का सीटीआर है वो हाई हो जाता है, जिससे आपका चैनल जो है उसका जो एडसेंस है वो डिसेबल हो जाता है। और आपको ये अच्छे से पता है कि अगर एक बार एडसेंस का अकाउंट है जो वो डिसेबल हो गया तो आप उसे वो दोबारा नहीं बना सकते, क्योंकि वो एक अकाउंट पे एक ही होता है। तो आपका वो चैनल भी वेस्ट हो जाएगा क्योंकि आप उसे एडसेंस अकाउंट से नहीं जोड़ पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आपको किस तरीके से ads on करनी है, उसको ads को on करने का सही तरीका क्या है, एड सेटिंग्स की कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कौन सी एड on करनी चाहिए और कौन सी एड on नहीं करनी चाहिए, जिससे आपका चैनल सेफ रहे। अगर आप एक नई यूट्यूबर हैं तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने क्रोम ब्राउज़र में youtube.com ओपन किया हुआ है। आपको भी अपना चैनल ओपन कर लेना है। मैं आपको इसमें दो तरीके बताऊंगा। एक तरीका तो ये होता है कि जब हमारी वीडियो अपलोड हो जाती है उसके बाद हम उसमें ads को कैसे ऑन ऑफ करेंगे, और दूसरा तरीका है कि वीडियो को अपलोड करते टाइम हम उसमें ads को कैसे on करेंगे। तो दोनों तरीके मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जब आपका पहली बार चैनल मोनेटाइज होगा, क्योंकि आपने वीडियोस पहले से डाली होंगी और आपका चैनल मोनेटाइज होगा तो आपकी वीडियोस डली होंगी, तो उसमें आप ads को कैसे on करेंगे, और आप कोई अब नई वीडियो डालेंगे आगे तो उसमें आप अपलोड करते टाइम ही उसमें ads को ऑन ऑफ कैसे कर सकते हैं, वो सारी सेटिंग्स कैसे करना है, उसका सही तरीका क्या है, वो मैं आपको दोनों तरीके इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कौन सी एड on करनी चाहिए और कौन सी एड ऑफ रखनी चाहिए। तो सबसे पहले पहला तरीका मैं आपको बता देता हूँ। उसमें आपको क्या करना है, अपने चैनल के आइकन के ऊपर आपको यहाँ पे राइट कॉर्नर में क्लिक करना है और यहाँ से आपको यूट्यूब स्टूडियो के अंदर आ जाना है। तो मैं इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो मैंने ये ओपन किया हुआ है।
तो इस तरीके से ये हमारे सामने ओपन हो जाएगा स्टूडियो डैशबोर्ड। उसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन होंगे, आपको कंटेंट वाले पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी क्लिक किया हुआ है इस पर, ठीक है। तो यहाँ से आपकी सारी वीडियोस आ जाएंगी जो भी आपने डाल रखी होंगी। तो मैं इनमें से कोई भी एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैं पहला ऑप्शन, पहला तरीका आपको बता रहा हूँ कि जिसमें आपने वीडियो डाली हुई है उसके बाद आपको उसमें कैसे ads को ऑन करना है। तो मैंने ये वाली वीडियो ओपन कर ली। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पे आपको एक मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से मोनेटाइजेशन आ जाएगा। आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करके जब आप पहली बार करेंगे तो आपका ये जो मोनेटाइजेशन है वो ऑफ होगा, तो आपको उसे ऑन कर लेना है इस तरीके से। और आप जैसे ही ऑन करेंगे तो ये सारे ऑप्शन जो हैं आपके सामने हाईलाइट हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं type of ads, display ads, overlay ads, sponsor cards, skippable video ads, non skippable video ads, ये सारे ऑप्शन आपके सामने आ गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डिस्प्ले ads है वो आप उसे ऑन ऑफ नहीं कर सकते क्योंकि वो यूट्यूब की तरफ से इनेबल हो जाता है, आपकी हर वीडियो पे ऑटोमेटिक रहेगा वो, ठीक है, उसे आप ऑफ नहीं कर सकते। बाकी किसी को भी आप यहाँ से इस पर क्लिक करके ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक किया तो ये ऐसे ऑफ हो गया और सेव कर देंगे तो ये सेटिंग सेव हो जाएगी, ठीक है। इस पर दोबारा टिक कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे before video, pre roll, during video, mid roll और आफ्टर वीडियो, पोस्ट रोल, मतलब आपकी वीडियो चलने से पहले यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड चलने लग जाएगी उसमें, ठीक है। और वीडियो जब ख़त्म होगी उसके बाद भी आपकी ऐड यहाँ पे चलेगी। और अगर आपकी वीडियो यहाँ पे लिखा हुआ है only videos longer than eight minutes are ineligible for ads during video. During video में अगर आपकी वीडियो है वो आठ मिनट से ज़्यादा की है तो आप उसमें ड्यूरिंग वीडियो भी ऐड लगा सकते हैं, मल्टीपल ads लगा सकते हैं। उनको कैसे ऑन करना है वो मैं सारी आपको इसमें बताऊंगा, ठीक है। तो वो दूसरे तरीके में मैं आपको बताऊंगा और उसमें मैं आगे ये भी बताऊंगा कि कौन सी ऐड को ऑन करना है और कौन सी को ऑफ करना है। तो वीडियो में बने रहिए और पूरा देखिए। अब चलते हैं, ये तो हो गया पहला तरीका। अब चलते हैं दूसरा तरीका कि वीडियो को अपलोड करते टाइम हम उसमें ads को कैसे ऑन ऑफ कर सकते हैं, उनका सही तरीका क्या है। तो सेकंड तरीके में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ऊपर क्रिएट का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपलोड वीडियो पे क्लिक करके अपने सिस्टम से जो भी आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं वो आपको अपलोड कर लेनी है, ठीक है। मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखी है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इस तरीके से दिखाई देगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको सेकंड में मोनेटाइजेशन का एक ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इस मोनेटाइजेशन को ऑन कर लेना है। ये ads का वही तरीका है, ठीक है, ads on करने का, जो आप ड्यूरिंग मतलब वीडियो को अपलोड करते टाइम आप कर सकते हैं। तो ये आपको ज़रूर आना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे भी उसी तरीके से सारे ads के ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। Display ads, overlay ads, sponsor cards, skippable video ads, non skippable video ads, यहाँ पे सब तरीके के आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे आपको ड्यूरिंग वीडियो का ऑप्शन भी हाईलाइट हो रखा है, क्योंकि ये मेरी जो वीडियो है वो आठ मिनट से ज़्यादा की है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको ऊपर दिखा दूंगा अभी आगे, ये नौ मिनट के कुछ नौ मिनट से भी ज़्यादा की है। तो इसमें हमें हम इसमें ड्यूरिंग वीडियो भी ऐड लगा सकते हैं। वो कैसे लगाना है, हमें ये मैनेज मिड रोल्स का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से एड ब्रेक्स लगा सकते हैं। ये ऑटोमेटिक इन्होंने लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे प्लेस ऑटोमेटिकली कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक यूट्यूब अपनी तरफ से इसमें ऐड लगा देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी वीडियो नौ मिनट बाईस सेकेंड की है। तो यहाँ पे मैं अभी क्या करूँगा, इनको हटा दूंगा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप मैनुअली लगाएं। यहाँ पे आपको क्या करना है, एड ब्रेक करना है और आप सबसे पहले जो आपको टाइम रखना है वो आप एक मिनट पे लगाएं, ठीक है। उसके बाद आप तीन तीन मिनट का गैप लेके लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से मैंने तीन ऐड लगा दी इसमें, ठीक है। इसमें नौ मिनट की है, साढ़े नौ मिनट की, तो इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन ही ऐड लगाएं। इस तरीके से आप इसमें ads को on कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। तो ये मिड जो हमारी ड्यूरिंग वीडियो है उसके अंदर भी ऐड लग गई। अब मैं आपको बता देता हूँ लास्ट में कि आपको कौन सी ads को on रखना चाहिए और कौन सी ads को ऑफ रखना चाहिए, कब on करना चाहिए, कब ऑफ करना चाहिए, वो मैं आपको अब यहाँ पे बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइप ऑफ ads में आपको सारी ads दिखाई देंगी, सारी अभी ऑन है, टिक लगा हुआ है सबके ऊपर। अगर आपका चैनल न्यू है, मतलब आपके चैनल पे बहुत कम व्यूज़ है, कम व्यूज़ आते हैं आपकी वीडियोस के ऊपर, पचास साठ आते हैं या उससे भी कम आते हैं, ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते हैं, तो आपको ओवरले जो ads है इसको तो ऑन ही रखना है, ठीक है। स्पॉन्सर कार्ड्स को भी ऑन रख सकते हैं, लेकिन जो ये स्किपेबल वीडियो ads है आपको इसको ज़रूर ऑफ रखना पड़ेगा अगर आपको अपने चैनल को सेफ रखना है तो, क्योंकि स्किपेबल ads से आपका क्या होता है कि आपकी वीडियो पे व्यूज़ कम आते हैं, लेकिन जो उस पर ads आती हैं उस पर क्लिक्स जो ज़्यादा होंगे अगर, तो उस पर इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी मानी जाएगी। या मान लीजिए आपकी कोई एक वीडियो वायरल हो जाती है तो उस पर ज़्यादा क्लिक्स होंगे, ज़्यादा ads चलेगी, तो उससे आपका जो एडसेंस है वो डिसेबल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी वहाँ पे काउंट हो जाती है। ठीक है, जितने क्लिक्स होंगे उतने इनवैलिड क्लिक वहाँ पे काउंट होते रहेंगे और वो आपके एडसेंस पे इफेक्ट डालेंगे। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ कम आते हैं तो आप इसको यहाँ से ऑफ रखें। इस तरीके से क्लिक करके आप इसे ऑफ रख सकते हैं और उसके बाद आप नॉन स्किपेबल वीडियो ऐड इसको आप चाहे तो ऑन रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आप सोचेंगे कि अगर हम इसे ऑफ कर देंगे तो हमारी अर्निंग कैसे होगी, तो आपको कुछ दिन तक इसका ऑफ ही रखना है जब तक आपके व्यूज़ इंक्रीज़ नहीं होते, क्योंकि उसका सी टी आर जो एडसेंस का सी टी आर है वहाँ पे हाई हो जाता है। ठीक है, वो एक दो दिन में नॉर्मल भी हो जाता है, फिर आप इसे दोबारा ऑन कर सकते हैं। लेकिन आपके व्यूज़, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, अगर आपके व्यूज़ कम आते हैं तो आप इसे ऑफ रखें। लेकिन अगर आपके चैनल के ऊपर व्यूज़ सही आते हैं, ठीक ठाक आते हैं, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, ना आपके चैनल को ना आपके एडसेंस को। तो इस तरीके से अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको अपने चैनल पे कौन सी ads को कब ऑन करना है, कब उन्हें ऑफ करना है। तो ये है सही तरीका आपके चैनल के ऊपर ads को ऑन करने का। ads की सारी सेटिंग मैंने आपको बता दी है, उम्मीद करता हूँ आपको अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से आप अपने चैनल को सेफ रख सकते हैं, एडसेंस को अपने डिसेबल होने से बचा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि आप किस तरीके से जो भी आपका यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर आप ads को on कर सकते हैं, कौन-कौन सी ads आपको on करनी है, उसकी ads की क्या-क्या सेटिंग्स हैं। तो आपको ये सारी चीज़ें अब समझ में आ गई होंगी। फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.